Private parts में होने वाला इरिटेशन आपको बहुत ज़्यादा परेशान कर रहा है। बार बार खुजली आने की वजह से, बार बार दर्द होने की वजह से, बार बार बर्निंग होने की वजह से क्या आप बहुत ही ज़्यादा परेशान हो गए हो? हो सकता है आपको वजाइना में dryness की शिकायत हो रही हो। जी हाँ, अगर वजाइना में dryness हो रहा हो तो ये काफ़ी अनकंफर्टेबल महसूस हो सकता है। वजाइना में होने वाले dryness को समझने से पहले ये समझते हैं कि वजाइना का नॉर्मल क्या होता है, वजाइना का नॉर्मल फ्लोरा क्या होता है। दरअसल हमारे यूट्रस के अंदर, वजाइना के अंदर, सर्विक्स के अंदर कुछ ग्लैंड्स मौजूद होते हैं। ये ग्लैंड्स एक स्पेसिफिक फ्लूइड को रेगुलरली सिक्रीट करते हैं, रिलीज करते हैं। ये फ्लूइड बाद में धीरे धीरे करके बाहर आता है और वजाइना के बाहरी सरफेस पे जम जाता है। ये फ्लूइड कभी-कभी पानी की तरह पतला होता है और कभी-कभी हल्का सा वाइटिश होता है। दोनों केसेस में ये फ्लूइड नॉर्मल माना जाता है। इस फ्लूइड में कुछ हद तक बैक्टीरिया भी मौजूद होते हैं। इन बैक्टीरियाज को वजाइना का normal healthy bacteria, healthy flora ऐसे माना जाता है। दरअसल ये बैक्टीरिया वजाइना में आने वाले कुछ अन्य इन्फेक्शन को बाहर ही ख़त्म कर देते हैं, बाहर ही मार देते हैं। इसीलिए इस बैक्टीरिया का वजाइना में होना इम्पॉर्टेंट माना जाता है। कुछ कारण की वजह से, कुछ फिजियोलॉजिकल कंडीशंस की वजह से, कुछ पैथोलॉजिकल कंडीशंस यानी कि कुछ बीमारियों की वजह से वजाइना में dryness हो सकता है। ये जो वजाइना में होने वाला सिक्रीशन होता है, ये अगर किसी कंडीशन की वजह से, किसी अंडरलाइंग फिजियोलॉजी या पैथोलॉजी की वजह से ये सिक्रीशंस हैम्पर हो जाए तो वजाइना में आने वाला फ्लूइड, वजाइना में मेंटेन होने वाला मॉइस्चर घट जाता है और dryness महसूस होती है। दरअसल ये जो ग्लैंड्स का सिक्रीशन होता है, ये एक स्पेसिफिक हार्मोन ईस्ट्रोजन नाम के एक स्पेसिफिक हार्मोन की वजह से मेंटेन होता है। अगर औरत के शरीर में ईस्ट्रोजन की लेवल नॉर्मल हो तो वजाइना में होने वाला मॉइस्चर, ग्लैंड से होने वाला सिक्रीशन काफ़ी अच्छी तरह से और काफ़ी नॉर्मल लेवल में माना जाता है। अगर किसी रीज़न की वजह से इस ईस्ट्रोजन की मात्रा शरीर में घट जाए तो ऑटोमेटिकली सीक्रीशंस कम हो जाते हैं और सिक्रीशंस कम होने की वजह से वजाइना में dryness महसूस हो सकती है। कुछ फिजियोलॉजिकल conditions होती हैं जिसमें वजाइना में dryness हो सकती है। स्पेशली डिलीवरी के बाद शरीर में हार्मोन्स ऊपर नीचे होते हैं रहते हैं। इस डिलीवरी के बाद के फेज में शरीर में ईस्ट्रोजन की मात्रा घट जाती है। pregnancy सस्टेन करने के लिए ईस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरॉन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। डिलीवरी के बाद pregnancy मेंटेन करने का सवाल ही नहीं उठता, इसीलिए डिलीवरी के बाद इन हार्मोन्स की लेवल अचानक से घट जाती है। इस घटने वाले लेवल की वजह से वजाइना में होने वाले सिक्रीशंस कम हो जाते हैं और dryness महसूस होता है। ज़्यादातर ये dryness ब्रेस्ट फीडिंग के दौरान महसूस होता है। वैसे ही मेनोपॉज के दौरान शरीर में होने वाले हार्मोन्स की लेवल काफ़ी ज़्यादा घट जाती है। मेनोपॉज के दौरान औरत को पीरियड्स महसूस नहीं होते, इसीलिए शरीर में हार्मोन्स की लेवल काफ़ी कम हो जाती है। इस कम होते हुए हार्मोन्स की वजह से शरीर में काफ़ी अलग-अलग symptoms दिखाई देते हैं। उनमें से एक सिम्टम होता है vaginal dryness. इनफैक्ट जैसे जैसे उम्र बढ़ती जाती है वैसे शरीर में हार्मोन्स की लेवल चेंज होते रहती है और वजाइना की साइज भी चेंज होती है। जैसे जैसे उम्र ज़्यादा बढ़ती है, स्पेशली मेनोपॉज के बाद, वजाइना की साइज सिकुड़ते जाती है। इसे वजाइनल एट्रोफी के नाम से पहचाना जाता है। कुछ औरतों में कुछ स्पेसिफिक कारणों की वजह से, कुछ स्पेसिफिक बीमारियों की वजह से ओवरीज को निकालना पड़ता है। ये दरअसल फिजियोलॉजिकल नहीं होता, लेकिन किसी underlying बीमारी की वजह से ओवरीज का निकालना ज़रूरी हो सकता है। कुछ underlying बीमारियां जैसे कि डायबिटीज़, थायराइड या जॉगन सिंड्रोम, जिसमें जनरलाइज्ड dryness महसूस हो सकती है, उसमें वजाइना में होने वाली dryness बहुत ही ज़्यादा प्रोफाउंड यानी कि बहुत ही ज़्यादा तौर पे महसूस हो सकती है। डायबिटीज़ अगर कंट्रोल में ना हो तो उन औरतों को वजाइना में dryness महसूस होना बहुत ही ज़्यादा कॉमनली देखा गया है। एक सिस्टमिक कंडीशन होती है जिसका नाम होता है जॉगन सिंड्रोम। इस जॉगन सिंड्रोम में आंखों में dryness महसूस होती है, मुंह में dryness महसूस होती है और उसी कारण की वजह से उन लोगों में वजाइना में भी dryness महसूस हो सकती है। जैसे कुछ बीमारियों की वजह से वजाइना में dryness हो सकती है, वैसे ही कुछ दवाइयों की वजह से भी वजाइना में dryness महसूस हो सकती है। कॉमनली एलर्जी कम करने की दवाइयाँ जिन्हें एंटी हिस्टामाइंस के नाम से पहचाना जाता है, डिप्रेशन कम करने की दवाइयाँ जिन्हें एंटी डिप्रेसेंट्स के नाम पे पहचाना जाता है, इन दवाइयों से सबसे कॉमनली वजाइना में dryness महसूस होने का रिपोर्ट किया गया है। कैंसर को काउंटर करने वाले दवाइयों को कीमोथेरेपी एजेंट्स के नाम से पहचाना जाता है। ये कीमोथेरेपी एजेंट्स काफ़ी स्ट्रॉन्ग होते हैं। इन कीमोथेरेपी एजेंट्स की वजह से काफ़ी औरतों को वजाइना में dryness महसूस हो सकती है। वजाइना में होने वाली dryness ज़्यादातर इरिटेटिंग, अनकंफर्ट की तरह महसूस होती है। कई बार कई औरतों को यूरिन पास करते समय बहुत ही ज़्यादा बर्निंग सेंसेशन भी महसूस होता है। वजाइना में अगर dryness हो तो सेक्सुअल इंटरकोर्स काफ़ी पेनफुल और डिस्टर्बिंग हो सकता है, इसीलिए ये औरतें ज़्यादातर सेक्सुअल इंटरकोर्स को पूरी तरह से अवॉइड करती हैं। तो सेक्सुअल इंटरकोर्स के वक्त वजाइना में dryness अगर हो तो ये क्यों इंटरफियर करता है? सेक्सुअल इंटरकोर्स के समय ल्यूब्रिकेशन की बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत होती है।
अगर वजाइना में dryness हो तो ल्यूब्रिकेशन सही तरीके से नहीं मिल पाता और उसकी वजह से इंटरकोर्स सही तरीके से नहीं हो पाता। एट द सेम टाइम औरत को बहुत ही ज़्यादा दर्द महसूस हो सकता है। सेक्सुअल इंटरकोर्स के टाइम पे इस कंडीशन को काउंटर करने के लिए सफिशिएंट अमाउंट ऑफ ल्यूब्रिकेंट अगर अप्लाई किया जाए तो वजाइना में होने वाले dryness को काफ़ी इफेक्टिवली काउंटर किया जा सकता है। ऐसे केसेस में दोनों पार्टनर्स को अपने सेक्सुअल ऑर्गन्स पे ल्यूब्रिकेंट लगाना बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद महसूस हो सकता है। वजाइना में होने वाला dryness डायग्नोज करने और ट्रीट करने का इतना ज़रूरी और इतना इम्पोर्टेंट क्यों हो सकता है? अब जैसे मैंने आपको पहले बोला, वजाइना में नॉर्मल फ्लूइड के अंदर कुछ बैक्टीरियाज मौजूद होते हैं। ये बैक्टीरियाज अन्य इन्फेक्शन को डिफीट करने के लिए काफ़ी अहम रोल प्ले करते हैं। जब dryness महसूस हो तो वजाइना में नॉर्मल फ्लूइड्स काफ़ी कम लेवल में मौजूद होता है। इस नॉर्मल फ्लूइड में बैक्टीरिया का मौजूद होना भी बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। अगर dryness मौजूद हो तो ऑटोमेटिकली फ्लूइड की लेवल कम हो जाती है और ऑटोमेटिकली बैक्टीरियाज की लेवल कम हो जाती है। जब वजाइना में नॉर्मल हेल्दी बैक्टीरिया मौजूद ना हो तब अन्य इन्फेक्शन आना काफ़ी ज़्यादा आसान हो जाता है। इसीलिए vaginal dryness को टाइमली डायग्नोज करना, टाइमली ट्रीट करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। वजाइना के dryness को डायग्नोज करने के लिए आपके डॉक्टर आपके पेल्विक एरिया का काफ़ी अच्छी तरह से एग्जामिनेशन करेंगे। वजाइना को काफ़ी अच्छी तरह से स्टडी किया जाएगा। वजाइना को बारीकी से देखने के लिए, सर्विक्स को अच्छी तरह से देखने के लिए आपके डॉक्टर स्पेकुलम नाम के एक इंस्ट्रूमेंट का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये dryness एग्जैक्टली क्यों हो रहा है ये फाइंड आउट करने के लिए आपके डॉक्टर आपको डायबिटीज़ का टेस्ट, थायराइड का टेस्ट करवाने का सुझाव या सोनोग्राफी करवाने का सुझाव भी दे सकते हैं। वजाइना में होने वाला dryness काफ़ी आसानी से टैकल किया जा सकता है। कई बार अगर कोई अंडरलाइंग मेडिकल कंडीशन ना हो तो ये dryness परमानेंटली सॉल्व भी किया जा सकता है। कुछ oestrogen based, low dose oestrogen based creams के रेगुलर एप्लीकेशन से वजाइना में होने वाला dryness काफ़ी इफेक्टिवली क्योर किया जा सकता है। अगर किसी को डायबिटीज़ या थायराइड की शिकायत की वजह से वजाइना में dryness महसूस हो रही है तो उन लोगों को अपनी रेगुलर मेडिकेशंस कंटिन्यू करना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। डायबिटीज़ अगर कंट्रोल में रखा जाए तो वजाइना में होने वाले dryness की शिकायत काफ़ी हद तक कम की जा सकती है। टॉपिकल क्रीम्स की तरह ही कुछ दवाइयाँ होती है, कुछ ईस्ट्रोजन डेरिवेटिव्स होते हैं जिन्हें कंज्यूम करके शरीर में मिनिमम लेवल ऑफ ईस्ट्रोजन को मेंटेन किया जा सकता है। ज़्यादातर ये दवाइयाँ मेनोपॉज के बाद इस्तेमाल की जाती हैं, जब शरीर में एक minimum level of oestrogen maintain किया जा सकता है।
इन दवाइयों की मदद से नॉर्मल सिक्रीशंस यूट्रस से और सर्विक्स से होने वाले नॉर्मल सिक्रीशंस को बरकरार रखा जा सकता है और वजाइना में होने वाले dryness को कम किया जा सकता है। दवाइयों की तरह ही कुछ नॉर्मल home remedies की मदद से भी आप वजाइना में होने वाले dryness को काफ़ी इफेक्टिवली मैनेज कर सकते हैं। आप घर पे मौजूद coconut oil, grape seed oil, sunflower oil के एप्लीकेशन से वजाइना में ल्यूब्रिकेशन मेंटेन कर सकते हैं, कुछ हद तक मॉइस्चर मेंटेन कर सकते हैं। हैविंग सेड that, regularly अपने Private Parts को क्लीन रखना ज़रूरी होता है, लेकिन क्लीन रखने के लिए फैंसी लोशंस, फैंसी क्लीनर्स का इस्तेमाल करना इम्पॉर्टेंट नहीं होता। इससे उसके स्पेशली उसके फ्रेग्रेंस की वजह से वजाइना में dryness और भी ज़्यादा बढ़ सकती है। यूजुअली वजाइना में होने वाली dryness दवाइयों की मदद से, रेगुलर हेल्थ मॉडिफिकेशन की मदद से काफ़ी इफेक्टिवली मैनेज किए जा सकते हैं। लेकिन अगर आपके वजाइना में बहुत ही सिवियर तकलीफ़ हो रही है, उठने बैठने चलने फिरने में भी तकलीफ़ महसूस हो रही है, तो आपको आपके डॉक्टर से मिलना ज़रूरी पड़ सकता है। ऐसे ही अलग-अलग मेडिकल टॉपिक्स के बारे में, विमेन हेल्थ से रिलेटेड टॉपिक्स के बारे में अगर आपको ज़्यादा जानकारी चाहिए हो तो जल्द से जल्द हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और आई का आइकन बटन आइकन दबाते ही आपको हमारे अन्य वीडियोस की लिंक मिल जाएगी, तो आपको रेलेवेंट वीडियोस के बारे में देखने का भी मौका उस इंफॉर्मेशन बॉक्स में से मिल जाएगा। Thank you.